ओम नमर्शिवाय, ओम नमर्शिवाय दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है आप आशा करता हूँ, आप सभी खुश होंगे, आप कुशल मंगल होंगे और भोले नात आपके जिवन में हमेशा खुशिया रखें, आपको हमेशा खुश रखें परस पेरी यही दुआ है दोस्तों अगर आप परतमार में कोई तकलीफ या परेशानी से गुजर रहे हैं तो स्क्रीन के उपर मेरे नमबर चल रहे हैं आप वाटसप पर अपॉन्मेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं उसका फीस, उसका सुल्क लागवे दोस्तों आपको कभी भी ये बाते किसी को नहीं बतानी चाहिए जब भी ये बाते लोगों को पता लग जाती है इससे हमारी कई सारी परेशानिया बढ़ जाती है अब भी हम चीजों को कैसे सही करें वो भी बताऊंगा लेकिन इन बातों को अगर हम बता ही नहीं तो उससे हम एक बहुत बड़ी परिशानी से पहले ही बच सकते हैं दोस्तों तो इस पूरे वीडियो को देखें और चीजों को बहुत बारीकी से समझें तो शायद आपकी इसमें कुछ अच्छी मदद हो पाए लेकिन उससे पहले एक छोटा सा निवेदन मैं आपसे करना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट्स में भूले नात का कोई एक नाम लिखे हरहर महादेव जैशिव शम्भो जो आपका मनव आप वो कमेंट्स में लिख सकते हैं दूसरी बात है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ अगर अपने कुंड़े कैनल से हमसे करवाना चाहते हैं स्क्रीन पर नंबर चली रहे हैं अवाट्स अपर अपोइड में लेकर हमसे बात कर सकते हैं सबसे पहली बात जो कभी भी आपको जाने एं जाने में किसी को नहीं बताने चाहिए वो है आपका धन जैसे आप लोगों को धन के बारे में अपने बता देते हैं लोग आपसे मदद मांगते हैं लोग अपनी जूटी परिशानी लेकर आपसे पैसे ले सकते हैं उन्हें पैसों का कुछ नो कुछ काम पढ़ी जाता है और आपसे वो पैसे की डिमान करते हैं तो पेसे दे देते हैं क्योंकि आप तो बहुत भावुक है बहुत सरल है और बाद में अपने ही पैसों के लिए उनके सामने आपको गिल्गड़ना पड़ता है मांगना पड़ता है पैसे माग नहीं है चोड़ें ऐसा है या कहीं बार हो आए है कि Himaris जाते हैं इसलिए कभी बी जाने अनजाने में अपने धन का प्रचार ना करें दन का को जाने समझे और बस लोग उसी का मिस्यूज करते हैं आप अपने आपको अगर एक बार बेट कर चीजों को समझेंगे कहें ने मन में जो भी दिक्कत है परिशानी वो लोगों से कहनी चाहिए लेकिन बहुत से लेक्टेट लोगों से कहने चाहिए जो लोगों पर आपको किसी से शेयर नहीं करना चाहिए कि हम कितने मंतरों का जब करते हैं इसलिए मैं कहता हूँ ज्यादा से ज्यादा आप मंतर जब करें ओमनमे शिवाय मंतर ले और उसका जब करें आपको बहुत बहुत फायदा इससे होगा दोस्ते